A few moments later.
Welcome to my YouTube channel tech with shailesh. दोस्तों आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे gb whatsapp को लिंकर डिवाइस किस प्रकार से करें, वो भी ओरिजिनल वाला। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले क्या करना पड़ता है, सबसे पहले आप अपने जाइए गूगल ब्राउज़र में या कोई सा भी ब्राउज़र को ओपन करिए और वहाँ पे डालिए GB WhatsApp, GB WhatsApp pro A K P download. जब ये आप डालेंगे तो आपको GB WhatsApp download A K P latest version unbanned यहाँ पे अगस्त वाला दिखाएगा, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, अभी सिंपली आपको इस पर एक बार क्लिक करना है। सिंपली जैसे आप इस पर एक बार क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इंटरफेस ओपन होने के बाद आपको ऊपर की तरफ में स्क्रॉल करना है। ऊपर की तरफ में स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा, download G B WhatsApp A K P, ठीक है गाइस। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको इस पर एक बार क्लिक करना है ऊपर वाले सर्वर पे, ठीक है। और ये नीचे वाला जो सर्वर दिखाई दे रहा है download G B WhatsApp pro server two, इसको नहीं, ऊपर वाले को डाउनलोड करना है, ठीक है। ऊपर वाले को जैसे आप डाउनलोड करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको डाउनलोड होता हुआ दिखाई देगा gb whatsapp, ठीक है। जब ये आपका gb whatsapp hundred percent download हो जाता है उसके बाद से आपको इस पे एक बार टच करना पड़ता है। दोस्तों जब तक ये हमारा whatsapp डाउनलोड हो रहा है तब तक आप क्या करें दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, ठीक है। चलिए अभी ये इस पे एक बार क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे एक बार क्लिक करेंगे, do you to do you want to install this app, अभी क्या करना है आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ से कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होके आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे ऐप इंस्टॉलेड, डन और ओपन। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। डन पे जैसे आप क्लिक करेंगे फिर यहाँ से बैक चले जाएंगे, बैक जाएंगे। अभी आपको क्या करना है, अभी आपको देखिए दोस्तों, अभी आपको यहाँ पे प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे सर्च बार में डालेंगे साइपन प्रो ऐप।
ठीक है, देखिए यहाँ पे हमारे सामने इधर दिखाई दे रहा है, इसको हमने पहले से इंस्टॉल किया है। आप सब इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। ठीक है, इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स करना है। ठीक है, यहाँ पे होम पे रहेगा तो आपको यहाँ पे चार ऑप्शंस दिखाई देंगे, होम, स्टेट, ऑप्शंस, लोगो। तो अभी आपको ऑप्शंस पे जाना है, ऑप्शंस पे जाना है, यहाँ पे वीपीएन सेटिंग पे जाना है। वीपीएन सेटिंग पे जाएंगे और ये आपको टर्नेट ऑल ऐप पे रहेगा, तो आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे ओनली टर्न सिलेक्ट ऐप पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस ऐप पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आपके सामने एक और सेटिंग ओपन होके आ जाएगा, सेलेक्ट ऐप। अभी आपको क्या करना है, यह भी आपको यहाँ पे वो सेलेक्ट को, उस ऐप को आपको सिलेक्ट करना है जिस ऐप को आप वीपीएन में चलाना चाहते हैं। ठीक है, तो यहाँ से आप ऊपर की तरफ में स्क्रॉल करके जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा gb whatsapp का। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर लेना है। सिंपली जैसे आप क्लिक करेंगे ये आपका सेटिंग हो गया। अभी आपको क्या करना है, अभी आपको यहाँ पे जाना है, यहाँ पे प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में राइट साइड ऊपर की तरफ में आपको एक आईडी दिखाई देगा, उस पर एक बार क्लिक करना है। जैसे आप उस पर एक बार क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको क्या करना है, प्ले प्रोटेक्ट वाला एक ऑप्शन मिल जाएगा, प्ले प्रोटेक्ट वाला एक ऑप्शन मिल जाएगा। अभी आपको क्या करना है, सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे देने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, ये ऊपर सेटिंग वाला ऑप्शन दिखाई देने को मिलेगा। आपको क्या करना है, सेटिंग वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। सेटिंग वाले ऑप्शंस पे जैसे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने scan app with the Play Store protect protect can scan the device warmth. अभी ये दोनों सेटिंग ऑन है, तो दोनों सेटिंग को यहाँ से क्या कर लेना है, दोनों सेटिंग को अनेबल कर लेना है। ठीक है, दोनों सेटिंग को ऑफ कर लेना है। ठीक है, अब यहाँ से जाएंगे, यहाँ से जाने के बाद आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के सेटिंग में जाएंगे। मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको एक लोकेशन वाला ऑप्शंस मिल जाएगा। लोकेशन वाला ऑप्शंस मिल जाएगा। अभी आपको क्या करना है, लोकेशन वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। लोकेशन अगर जो आपका ऑन रहेगा तो उसको ऑफ कर दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। ठीक है, तो अभी आपको क्या करना है, सिंपली आपको अभी जाना है अपने gb whatsapp में। gb whatsapp में जाएंगे, यहाँ से gb whatsapp में अभी आपको एक बार क्लिक करना होता है। gb whatsapp में जैसे आप एक बार क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। अभी आपको क्या करना है, इसमें welcome to WhatsApp, choice your language, get language to get started. तो अभी आपको क्या करना है, अपना कोई भी आपका जो भी लैंग्वेज हो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे लैंग्वेज दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे लैंग्वेज दिए गए। आप लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद जो एरो वाला निशान दिखाई दे रहा है, सिंपली आपको एरो वाले बटन पे क्लिक कर देना है। एरो वाले बटन पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। ओपन होके आ जाएगा तो यहाँ पे क्या करना है, एग्री एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। एग्री एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना नंबर डालना होता है, ठीक है। यहाँ पे अपना नंबर डालना होता है। तो अभी आपको नेक्स्ट नहीं करना होता है, नेक्स्ट नहीं करेंगे। आपको क्या करना होता है, यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करना होता है। थ्री डॉट पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा, लिंक और कंपेनियन डिवाइस। तो सिंपली आपको क्या करना है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। उस पर जैसे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे क्यू आर कोड शो हो जाएगा आपके मोबाइल स्क्रीन पे। तो अभी आपको क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको क्या करना है, नहीं तो दूसरा कोई मोबाइल होगा तो आप उसमें इसको फ़ोटो खींच सकते हैं, ठीक है। अभी ये क्या होता है कि तीस सेकंड के अंदर में क्यूआर कोड चेंज होता रहता है, ठीक है। तो अभी आप क्या करना है, यहाँ से बीच से कटिंग कर लेना। अभी जाना है अपने WhatsApp में, WhatsApp में जाएंगे, ऑफिशियल WhatsApp जो होता है उसमें जाएंगे आप। इसी नंबर से वो जो हमको नंबर वहाँ पे डालना होता है वही नंबर हमने यहाँ पे ऑफिशियल अकाउंट में लॉगिन किया है, ठीक है। मैं आप लोगों को नंबर दिखा देता हूँ। यहाँ पे अकाउंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे, ठीक है, ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारा नंबर ये आपके सामने कुछ इस प्रकार का दिखाई दे रहा है मोबाइल के होम स्क्रीन पे। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे WhatsApp को ओपन करना है। WhatsApp को ओपन करने के बाद आपको राइट साइड में ऊपर की तरफ में थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे होंगे, थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं। अभी आपको सिंपली उस पर एक बार क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको छः ऑप्शंस दिखाई देंगे, new groups, new broadcast, linked device. तो आपको क्या करना है, तीसरे नंबर वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर एक बार क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। अभी आपको क्या करना है, लिंक और डिवाइस पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे क्या करना है, connect to WiFi to continue.
Use mobile data, use mobile data पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको क्लिक कर लेना है। अपना जो भी स्क्रीन का लॉक है वो लॉक यहाँ पे ओपन कर लेना है और यहाँ पे ओके पर क्लिक करना है। ओके पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने क्यूआर कोड स्कैन होता हुआ दिखाई देगा। ये जो क्यूआर कोड स्कैन दिखाई दे रहा, यहाँ पे स्कैनर दिखाई दे रहा है। तो अभी आपको क्या करना है, बीच, बीच से, बीच से नहीं कटिंग करना है। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, इसका पीछे ये जो क्यूआर कोड दिखाई दे रहा है आपको, ये क्यूआर जो कोड दिखाई दे रहा है यही आपको उसके पीछे लगा के स्कैन करना है। जैसे आप स्कैन करेंगे आपका GB WhatsApp hundred percent open हो जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं कल एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद।